कलपुर्जों की मशीनी ज़िंदगी में रक्त संबंधी रिश्ते कहीं खोते जा रहे हैं और ऐसे में एक सबसे मधुर और प्यारा रिश्ता होता है दोस्ती का। और आज देखिए, शादी की गोल्डन जुबली तो आपने बहुत सुनी होगी, लेकिन आज Faridabad में एक इतिहास बना है। आज दोस्ती की गोल्डन जुबली मनाने जेसी बोस यूनिवर्सिटी के उस बैच के छात्र पहुंचे हैं जिन्होंने पचास साल का जीवन अपना व्यतीत किया है दोस्ती का, और इस दोस्ती को जीवंत करने के लिए, अपने कॉलेज की यादों को ज़िंदा करने के लिए आज यहाँ पर उपस्थित हुए हैं। और देखिए, तमाम जो स्टूडेंट उस वक्त के थे आज अपने अपने मुकाम पर हैं। और हमारे साथ प्रमुख रूप से राकेश मित्तल जी, भारतीय इंटरप्राइजेज़ के वाइस चेयरमैन यहाँ मौजूद हैं। सर, सबसे पहले कि जेसी बोस यूनिवर्सिटी, जो पहले वाई एम सी ए यूनिवर्सिटी के नाम से जानी जाती थी, आज Faridabad में अपना काम है। कौन से बैच के थे और आज किस तरह से यादें अपनी जीवंत की हैं आपने?
<clears throat> देखिए, ये पहले Y M C A Institute of Engineering के नाम पे जाना जाता था और ज़्यादातर लोग इसको यमका बुलाते थे।
हम्म
So I go back in the in the seventies. और जो हमारा आज बैच इकट्ठे हुए हैं ये नाइनटीन सेवेंटी टू का बैच है। कॉलेज में पहला बैच नाइनटीन सिक्सटी नाइन में आया।
जी।
So we were the fourth batch. पर ये मैं कह सकता हूँ कि अगर एनर्जी देखनी हो, अगर आपने इंस्पिरेशन लेना हो तो Mob seventy six, that is the pass out year. Joining is nineteen seventy two, चार साल का कोर्स होता था हमारा। So Mob seventy six has been one of the pioneering batch which has been leading from the front. चाहे वो कॉलेज की एक्टिविटीज़ हों, कॉलेज की गतिविधियाँ हों, या हमारी जो एसोसिएशन है जो पहले मॉब्स के नाम से शुरू हुई, मीट ओल्ड बॉयज़, फिर लड़कियां कॉलेज में दाखिल हुई तो हमने उसका नाम बदल के मीट ओल्ड बडीज़ कर दिया। So it still remains Mob. और जैसे आपको पता है मॉब का मतलब क्या है, तो ये चेहरे से नज़र आता है सबका। तो ये सब नटखट, हम लोग सब नटखट थे। वो चार साल जो हैं वो आज फिर वो उसका पल पल क्षण क्षण जो है वो आंखों के सामने वापस आया है। मैं ये कह सकता हूँ कि बचपन और जवानी दोनों इकट्ठे लौट आई।
सर, आपने एक बड़ी बिल्कुल, देखिए सर, आपने एक बड़ी खूबसूरत बात बात मंच से कही थी कि बुढ़ापे में बचपन को थोड़ा जिंदा रखोगे तो शायद ज़िंदगी थोड़ी और बढ़ जाएगी।
देखिए, वो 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 इम्पोर्टेंट है। मेरा ये मानना है कि ज़िंदगी की रफ्तार या ज़िंदगी की भागम दौड़ में हम जो छोटी छोटी चीज़ें हमारे आसपास होती हैं, जो हमें खुशियाँ देती हैं, उनको हम नज़रअंदाज कर देते हैं। और इसीलिए आज का जो माहौल है, स्ट्रेस है, टेंशन है, आ, आ, एक एक दौड़ में सारी लोग लगे हुए हैं। मेरा ये मानना है कि हर क्षण, हर पल जो है उसको एंजॉय किया जाना चाहिए। उस मोमेंट में आदमी को टाइम बिताना चाहिए। Like you say, live in the moment.
जी।
तो the moment you start doing that, जो मन है वो जैसे बचपना चुलबुला होता है, वैसे मन जो है चुलबुला रहता है। अगर आपका मन चुलबुला रहेगा तो देखिए सब खुश है, खुशियां हैं, मुस्कुराहटें हैं। तो ये मेरा मानना है कि जो दिल में जो बच्चा है, जो बचपन है, उसको हमेशा सजाए और सजोए रखना चाहिए।
तो बिल्कुल देखिए, बचपन की उम्र कभी खत्म नहीं होती। क्या नाम है सर आपका?
महेश सचदेवा।
सर मैं देख रही थी यहाँ पर आज राकेश जी अपने आप में एक मिसाल है। भारती इंटरप्राइजेस किसी परिचय के मोहताज नहीं है। स्कूल कॉलेजेस में अक्सर होता था कि कोई एक स्टूडेंट ऐसा होता था जिसके पास अच्छी सी कार होती थी और वेल ड्रेस्ड होके आता था, कहीं ना कहीं ईगो होता था, और आज तमाम लोग अपने अपने मुकाम पर हैं। तो आज पचास साल बाद जब एक मंच पर आए हैं तो कैसा अनुभव हुआ? जो लोग टेढ़े थे वो सीधे हुए कुछ?
देखिए, ऐसा है, जो बचपन जैसे भारती जी ने बताया कि उस समय सब नटखट होते हैं कॉलेज में, और एक हमारे कॉलेज में विशेषता ये थी कि हमारे कॉलेज में हॉस्टल कंपलसरी था, तो सभी हॉस्टलर्स थे, बैचलर्स, हम लोग सब बचपन में से वहाँ इकट्ठे हुए और इतना अच्छा टाइम हम लोगों ने, पढ़ाई भी हमारी उस समय बहुत अच्छी मुकाम की थी, जर्मन हमारे इंस्ट्रक्टर्स थे, बहुत अच्छा इक्विपमेंट थे हम लोगों के अपने टाइम के हिसाब से।
हम्म
तो पढ़ाई के साथ साथ हम लोगों की बाकी को करिकुलर एक्टिविटीज़ भी बहुत अच्छी थी, और जो हम लोगों का आपस में संबंध बना, बॉन्डिंग हुई, जिसके बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे थे आपके आने से पहले, वो भी बहुत अच्छी हुई है।
हम्म हम्म हम्म
इसी का नतीजा है कि आज पचास साल बाद भी हम जो मिल रहे हैं, हम लोगों के अंदर में एक ब्रदरहुड है ना जो, और एक भाईचारा और एक जो एक अपनापन है, हमारे जो हमारे अपने सेंटिमेंट्स हैं, वो एक मिसाल है। और जैसे इन्होंने बताया कि हमारा बैच फॉर्चुनेटली हम लोग सब ब्लेस्ड थे कि बहुत अच्छा हम लोगों को एक तो शिक्षा मिली, ट्रेनिंग मिली, और हम लोगों के सभी जितने भी बैचमेट्स हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
जी
जैसे भारती जी तो अपने आप में एक वर्ल्ड लेवल के एक रिनोन्ड अब इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, ऐसे ही सभी ने अपने अपने एरिया में बहुत अच्छे काम किए हैं।
हम्म मनोज जी, ये ख्याल कहाँ से आया कि एक बार फिर दोस्तों की महफिल सजाई जाए?
अरे साहब, महफिलें तो जितनी सस्ती हम वहाँ हर हमेशा हाजिर रहते हैं। और आप शुरू में नहीं आए जब मैंने शेर पढ़े थे अपने कॉलेज के बारे से।
जी।
बहरहाल, this batch has been very wonderful, it's an example for many to come. आपको छोटे में बताऊं, क्योंकि राकेश जी ने काफ़ी अच्छे से बताया, हमें से कुछ समधी बन गए और वो सब समधी भी आज यहाँ आए हुए हैं।
हम्म
Can you imagine if you are getting a daughter from a college colleague of yours, uh, and she serves your house? ऐसे दो हो गए और भी आगे आएंगे। तो this shows the strength in us and we are very happy. ये आइडिया नहीं आया, ये जहन में ही था, ये अपने आप निकल आया।
हम्म
बाकी सुखदेव जी आपको बताएंगे, ये हमारे प्रेसिडेंट हैं जिन्होंने कि इसको कॉमर्शियली और वो सब किया।
जी, यानी सूत्रधार कह सकते हैं कार्यक्रम का।
आप आई, बहुत अच्छा। हाँ।
सुखदेव जी हमारे साथ मौजूद है और Faridabad के रिनाउंड उद्योगपति भी हैं। सुखदेव जी, कैसा अनुभव रहा आज कॉलेज? हम जब भी पीछे देखते हैं तो बहुत सारी अच्छी यादें भी होती है, बुरी यादें होती है, लेकिन कॉलेज की यादें ऐसी होती हैं स्कूल कॉलेज की जो हमेशा आ, कुछ अलग ही जोश बढ़ा देती हैं और एक बार हम उम्र के किसी भी पड़ाव पर हो लेकिन हम दोबारा से रिवाइव हो जाते हैं।
हम लोग अभी पचास साल के बाद में आज मिल रहे हैं और रेगुलर हमारा जो है वो मिलने का हर साल में एक बार हम लोग इकट्ठे मिलते हैं, विद स्पाउस मिलते हैं।
हम्म हम्म
ये भी जो स्टार्ट किया ये राकेश भारती जी हमारे हैं, इन्होंने स्टार्ट किया और उसके बाद सबको इकट्ठा किया एक प्लेटफॉर्म के ऊपर। हम लोग ये भाईचारा या जो भी हम लोग पढ़े आपस में दोस्ती, ये तो एक है ही है। हमारा मेन जो टारगेट एम जो है, हम लोग प्रमोट करते हैं एक दूसरे को, हम लोग आपस में बिजनेस करते हैं।
हम्म
हम लोग यहाँ हमेशा यूनिवर्सिटी को जब भी आते हैं मिलते हैं, आके कुछ देते हैं हम।
हम्म
अभी आज भी राकेश भारती जी ने एक पहले जब ये प्रेसिडेंट थे, ये हमारे पास प्रेसिडेंट रहे हैं और उस समय इन्होंने स्टार्ट किया था कि जो गरीब बच्चे, जो नीडी बच्चे हैं, वीकर सेक्शन, उनके लिए फीस भरी जाए।
हम्म बिल्कुल, यानी खुद शिक्षित होने के बाद दूसरों के जीवन में शिक्षा की अलग जगह ही है।
Right, right, very right.
क्या नाम है सर आपका?
Ashok Kumar Sharma.
Sir better halves के साथ आए हैं?
nineteen seventy two batch.
जी, बेटर हाफ्स के साथ भी आए हैं लोग, तो कुछ था कि कुछ पोल कॉलेज के जमाने की शरारतें सामने आएंगी?
बिल्कुल आए, बिल्कुल आए हैं and we are we are trying our level best to support our juniors, weaker section uh, students.
जी, क्या नाम है सर आपका?
आर के भल्ला।
सर, पहले की दोस्ती में और आज की दोस्ती जो लोग बच्चों की होती है, क्या फ़र्क समझते हैं?
दोस्ती बढ़ गई है, प्रगाढ़ हुई है and I am proud to be a student of Y M C Institute of Engineering, जिसका नाम आज जे सी बोस है।
हम्म
And specially the credit goes to Rakesh, Ashok, Jaswant और सुखदेव।
जी
इन लोगों ने जो बाइंडिंग फोर्स बना के रखी है, जिसकी वजह से आज हम पचास साल बाद भी उसी जोशो खरोश में आए हैं जैसे पहले हुआ करते थे।
जी भारती जी, जी जी भारती जी, मैं एक चीज़ आपसे पूछना चाहूँगी कि आजकल की जो दोस्तियाँ होती हैं वो दिल से नहीं होती है, दिमाग से होती है कि कौन आपको कितना फ़ायदा पहुंचा सकता है।
ये ये सिलीगुड़ी से आए हैं, इनसे भी पूछिए।
तो यंग जनरेशन को क्यों कहेंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे यंगस्टर्स हैं जो आपको अपना रोल मॉडल बना मानते हैं। यहाँ तक कि आजकल शादियाँ भी ये देखकर बच्चों की होने लगी हैं कि किससे बिजनेस में बेनिफिट ज़्यादा होगा।
देखिए, मैं समझता हूँ कि ये जो संस्कार हैं ये बच्चों को स्कूल में, पेरेंट्स घर पे दें, सोसाइटी जो है उनका एक अहम रोल है, टीचर्स का अहम रोल है।
हम्म हम्म
और अगर हम अपने समय की बात करें तो उन दिनों में जॉइंट फैमिलीज़ होती थी, वैल्यू सिस्टम होता था घर में, बड़े बुज़ुर्गों को देख के ही बच्चों के मन में संस्कार आते थे।
हम्म
आजकल मैं समझता हूँ ये सबसे ज़्यादा दुख की बात है that we have stopped giving values and value system to our children, and that is why you see a world which is very different, which has no emotions, which is becoming more materialistic.
hmm hmm
पर मेरा ये मानना है कि जहाँ जिस परिवार में आप पैदा होते हैं वो तो खून का रिश्ता होता है, जो दोस्ती का रिश्ता है वो उतना ही गहरा, उतना ही सुदृढ़ होता है जितना खून का रिश्ता होता है।
जी,
और कई बार जिसमें कोई दिखावा नहीं होता, और कई बार तो ऐसा भी होगा कि दोस्ती का जो रिश्ता है वो खून के रिश्ते से बढ़ जाता है।
जिसमें कोई दिखावा नहीं होता।
सो, मेरा ये मानना है कि आ, मैं यही you know message दे सकता हूँ that when you have friends, when you are in a relationship, in friendship with not only one but bunch of your uh, buddies, if I may say, तो वो रिश्ता जो है वो ज़िंदगी के आखिरी सांस तक रहना चाहिए।
जी बिल्कुल। hmm हम्म बिल्कुल, दोस्ती बहुत अनमोल होती है। सिलीगुड़ी से हमारे साथ मौजूद हैं सर, जैसा कि कह रहे थे कि बहुत कुछ बदलाव आ गया है, आज सिलीगुड़ी से आए हैं, Faridabad के दोस्तों के बीच में आकर, Faridabad में आकर कैसा लग रहा है और लगा कि आना सार्थक हो गया?
Amod Memani from Siliguri.
मैम ऐसे मैं एक बात आपको कहना चाहूँगा, ये सब क्रेडिट जाती है मिस्टर Rakesh Bharti Mittal को ही। इन्होंने आज के शायद बीस साल पहले की बात होगी, अचानक एक दिन मेरे पास में फ़ोन आया,
जी।
हम्म
कहाँ से नंबर मिला क्या हुआ पता नहीं मेरे को। कहता है भाई मैं तेरा डैडी बोल रहा हूँ। Used to call him daddy in the college, you know. Daddy मतलब मैं थोड़ा गुस्सा में भी आया, ऐसे कैसे हो गया भाई, कौन डैडी कौन डैडी?
हम्म
कहता नहीं समझा, मैं तेरा डैडी बोल रहा हूँ। तब अचानक स्ट्राइक किया, यार ये तो राकेश होना हो सकता है।
पचास साल पहले के डैडी याद आ गए।
हाँ, बिल्कुल याद आ गया इनको।
<laughs> No, it was it was twenty years back
ये Lavasa साहब
इनको इनको
He could able to
heavy duty crane
जब First start हुआ था हमारा ये mob,
recollect old daddy.
sir, इनकी फैक्ट्री में आप जाइएगा पूजा।
that was the first time.
जी
Then he called me and we all got together here.
अरे
जी
और उसके बाद से जैसे आज मिल रहे हैं ना, तो it is something you know is very very exciting one.
Ji
We are really very glad to be together and meeting all big big man here.
hmm जी।
तो हम मज़ा आता है बहुत।
क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम है Rajendra Lavasa.
Rajendra Lwasa.
Lavasa जी, कहते हैं कि जब दोस्त साथ होते हैं, दो बुजुर्ग अगर साठ साल के, एक बुजुर्ग बैठा बैठा होता है साठ साल का तो लोग कहते हैं साठ साल का बुजुर्ग बैठा है, लेकिन दो बुजुर्ग बैठे होते हैं तो लोग कहते हैं तीस तीस साल का बुजुर्ग बैठे हुए हैं।
बुजुर्ग है और हम अब
तो लग आज यहाँ आकर क्या फीलिंग हो रही है? लोग कहते हैं दादाजी बन गए, नाना जी बन गए, यहाँ आके कैसे लग?
अब सब ढाई ढाई साल के बच्चे बन गए हैं, बहुत सारे ढाई ढाई साल के छोटे छोटे बच्चे बन गए हैं अब।
जी जी।
तो देखिए भारती जी को डैडी के नाम से जाना जाता था। मैं सर जहाँ चाहूँगी कि दर्शकों को ज़रूर बताएं, क्योंकि बहुत सारे लोग आपके बारे में जानना चाहते हैं।
ये तो पब्लिक डोमेन में नहीं है, ये प्राइवेट ही रहना चाहिए।
जी जी, तो क्यों क्यों डैडी के नाम से जाना जाता था और आप जगत डैडी बन गए जैसा हम देख रहे हैं?
नहीं मैम, ये नहीं था, इसको गोली करने की आदत पहले से ही थी।
देखिए ऐसा है, जब मैं कॉलेज में आया तो मेरे ग्रे हेयर थे। I have been I am a veteran in greying.
यानी जो आज का फैशन लोग अपनाते हैं वो आपने पचास साल पहले अपनाया।
वो मेरा शुरू से ऐसे चल रहा है।
Right, right, very right.
I have never coloured my hair. तो मेरे सफ़ेद बाल थे, तो इन्होंने सबने मेरे को डैडी बुलाना शुरू कर दिया। उस दिन से ये
डीन डॉल भी बड़ा था इनका।
जी सर, मैं चाहूँगी कि सारे दोस्त यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं तो दोस्ती का एक गाना जो आपके ज़माने से गाया जाता है ज़रूर सब मिलके गुनगुनाएं, ताकि दर्शकों को भी पता लगे कि दोस्ती का क्या role होता
Lavasa, Lavasa will sing that song. No, Lavasa will sing
एहसान
है। जी
that song.
मेरे दिल पे तुम्हारा है दोस्तों, ये दिल तुम्हारे प्यार का मारा है दोस्तों।
हाय हाय।
एहसान मेरे दिल पे तुम्हारा है दोस्तों, ये दिल तुम्हारे प्यार का मारा है दोस्तों। जब आ पड़ा है कोई भी मुश्किल का सामना, तुमने मैंने दिया है तुमको मोहब्बत का वास्ता, ये दिल तुम्हारे प्यार का मारा है दोस्तों।
सर, उस जमाने का कोई दोस्ती का गाना जो आप लोग गुनगुनाते हो और और कोई गाना ऐसा जो आपको लगता हो?
तो यही तो था, ये उसी ज़माने का नहीं, वो, वो था हमारा, नहीं तो हमारे ज़माने में था ये ये दोस्ती हम ना छोड़ेंगे।
हम उस जमाने में नहीं थे ना सर, जो इस जमाने के लोग।
हमने छोड़ेंगे।
बोलो जी।
ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे, छोड़ेंगे हम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे, ये दोस्ती।
हम छोड़ेंगे।
Thank you.
तो देखिए, आपने आजकल की दोस्तियां देखी होंगी, लेकिन वास्तव में दोस्ती के मायने क्या होते हैं आज ये लोग, इन लोगों ने हमें समझाया है। और कहते हैं कि दोस्ती एक ऐसा रिश्ता होता है जिसमें कोई लाग लपेट नहीं होती है, जिसमें कोई दिखावा नहीं होता है। और आज पचास साल दोस्ती के सेलिब्रेट करने के लिए तमाम लोग हमारे साथ, राकेश भारती जी थे, तमाम लोग थे जो ऊंचे ऊंचे पदों पर आसीन हैं और एक संदेश आज की युवा पीढ़ी को देकर गए हैं कि दोस्ती को ज़रूर जिए हैं, बचपन को चाहे उम्र के किसी पड़ाव पर पहुंच जाए, जीवन रख जिंदा रखें, क्योंकि यदि बचपन जिंदा रहेगा तो लोग तभी आपसे कहेंगे कि जीना इसी का नाम है। Faridabad से पूजा शर्मा, Punjab Kesari टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।